बहुत बार कमेंट में पूछा जाता है, सर चेकिंग OCD पर एक वीडियो बनाएं। कई बार जो हाथ धोते हैं, कंटेमिनेशन वाले हैं, जो बार बार सफाई करते हैं, वो भी कहते हैं सर और वीडियो बनाइए। आज मैं एक अद्भुत फैक्ट आपको बताने जा रहा हूं कि चेकिंग वाले हैं वो भूल जाते हैं, वो अपनी मेमोरी पर शक करते हैं, उनके मन में इमेज क्लियर नहीं बनती है, ताले की बंद की इमेज नहीं बनती है, चीज़ों को चेक करते हैं, नोटों को बार बार गिनते हैं, उनके अंदर वो शक रहता है कि पहले अच्छे से हुआ नहीं है, पहले अच्छे से हुआ नहीं है, वो क्लियर दिमाग में बनता नहीं है। और OCD वो जो हाथ धोते हैं, सफाई करते हैं, उनकी वो इमेज है वो धूमिल नहीं होती है, उनके अंदर वो इमेज कटती नहीं है, कि उनके अंदर वो भूलते नहीं हैं, वो भूलते ही नहीं हैं और चेकिंग वाले भूलते ज़्यादा हैं। तो ये एक बेसिक और बहुत बड़ा अंतर है कि जो बार-बार सफाई करते हैं कंटेमिनेशन वाले, वो भूलते नहीं हैं, याद बड़ी जल्दी रखते हैं कि कल गंदगी लगी थी, यहाँ से छींटा आया था, वहाँ से ये हुआ था, चिड़िया आई थी, खरगोश आया था, सुअर आया था, बिल्ली आई थी, कुत्ता आया था, वहाँ से टच कर गया, यहाँ टच हो सकता है, भूलते ही नहीं है। मेमोरी के मामले में नंबर वन होते हैं। और जो चेकिंग वाले हैं वो सब कुछ क्लियर नहीं कर पाते, डाउट में रखते हैं। मेमोरी तो उनकी भी अच्छी होती है लेकिन डाउट रहता है, उनके मन में वो क्लियर इमेज नहीं बनती है। तो ये बेसिक सा अंतर है और कैसे इसको ठीक करना है आज की इस वीडियो में जान लेते हैं। हेलो नमस्कार, मैं Mr. Psycho Guru Rajendra Jodhpuria आज की इस अद्भुत नेचुरल वीडियो में आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। ऑनलाइन काउंसलिंग साइकोथेरेपी से इलाज मानसिक परेशानियों का आसान और पूरी तरह से सस्ता होता जा रहा है। आज का वीडियो भी ऑनलाइन मेंटल हेल्थ के संदर्भ से, सौजन्य से आप तक पहुंच रहा है। OCD कई प्रकार की होती है, दो ओसीडियों को आज हम कंपैरिजन के घेरे में ले आए हैं। चेकिंग वाली जो मेमोरी पर शक करते हैं, जो भूल जाते हैं या भूलते इन द सेंस टुकड़ों में याद कर पाते हैं कि ताला चेक किया था, खुले की इमेज बन रही है, कभी बंद की इमेज नहीं बनती है, तो वो टुकड़ों में चीज़ों को देखते हैं, क्लियर कट इमेज उनके माइंड में नहीं बनती है। जो चेकिंग करते हैं, जो गिनती करते रहते हैं, कहीं वहाँ से भूल नहीं हो गई हो, कहीं वो खुला तो नहीं रह गया हो, तो उनके मन में वो क्लियर इमेज नहीं बनती है। बंद वाली उनकी मेमोरी यहाँ तक टुकड़ों में विभाजित हो जाती है और वो मेमोरी के ऊपर शक करते रहते हैं। और दूसरे हाथ धोने वाले, उनके मन में जो मेमोरी, जो इमेज बन चुकी है कि यहाँ से छींटा लग चुका है, यहाँ गंदगी लग चुकी है, वहाँ से टच हो चुका है, वो धूमिल नहीं होती है, वो टुकड़ों में बंटती नहीं है, इसलिए वो बार-बार धो करके उसे डिसॉल्व करना चाहते हैं। तो ये बेसिक अंतर है। इसको ख़त्म कैसे करना है, जो चेकिंग वाले हैं उनको क्या करना है कि पहले खुली आंख से एक मिनट तक ताले को देखते रहना है, बस वॉच करते रहना है।
एक जगह खड़े होकर के वॉच करते रहना है। जो गिनती बार बार गिनते हैं उनको बस जो पर्ची है, स्लिप है, जो भी उनकी चेकिंग वाली OCD है उसको एक मिनट के लिए वॉच करना है पूरा। फिर एक मिनट के लिए बंद आंखों से उसे वॉच करना है, इमेज बनानी है। फिर खुली आंखों से जब तक क्लियर इमेज ना बन जाए तब तक देखते रहें, क्योंकि चेकिंग उन्होंने दिमाग की करनी है, चीज़ों की नहीं करनी। चेकिंग उन्होंने दिमाग की करनी है, चीज़ों की करनी नहीं है। तो ये महत्वपूर्ण सूत्र है चेकिंग OCD से बचने का। और दूसरा, जो साफ सफाइयाँ करते रहें रहते हैं उनको क्या करना है, चेकिंग उन्होंने भी दिमाग की करनी है, सफाई उन्होंने भी तो दिमाग की करनी है, चीज़ों की नहीं। तो उन्होंने देखना है अपने दिमाग के अंदर कि गंदगी कहाँ लगी हुई है, कहाँ छींटा आया था, उसे पूरा माइंड में क्लियर कर लें और माइंड में ही साफ कर दें, माइंड में ही साफ कर दें, क्योंकि छींटा या जो गंदगी है वो हाथों पर नहीं है। हाथों पर होती तो कब की साफ हो गई है, हाथ तो उसके साफ ही थे, माइंड वाली गंदगी साफ नहीं हुई है। तो उन्होंने सफाई माइंड की करनी है और माइंड से वो जो गंदगी की इमेज बन चुकी थी, जो क्लियर कट इमेज थी, उसे उन्होंने धूमिल कर देना है, उसे साफ इमेज में बदल देना है कि जो माइंड के अंदर गंदगी की जो इमेज बनी हुई थी उसकी जगह एक साफ इमेज लगा देनी है। एक साफ हाथों की, साफ चीज़ों की इमेज उन्होंने वहाँ पर फिट कर देनी है। ये चमत्कारी तरीका है इलाज का, थेरेपी का पार्ट है ये सीबीटी का और अन्य महत्वपूर्ण थेरेपियों का ये पार्ट है। ये वीडियो आपके अंदर चमत्कारिक बदलाव ले आएगा, जादू तरीके से आप OCD को भगा देंगे, दोनों OCD को, चेकिंग वाली और कंटेमिनेशन हाथ और सफाई वाली को। इलाज हो गया चुटकियों में। फिर भी किसी को मुझसे बात करनी है, टीम से बात करनी है, कई बार मैं ज़्यादा बिजी होता हूं, तो आप मेरे साथ साथ आज बहुत बड़ी एक Psycho Guru टीम है, उनसे बात कर सकते हैं, इलाज ले सकते हैं। और सभी के सभी डॉक्टर्स हैं, कोई कोई काउंसलर हैं, एक्सपर्ट हैं, काफ़ी सालों से साइकोथेरेपी के अंदर, आप किसी से भी काउंसलिंग ले सकते हैं। दिए गए नंबर पर आप फ़ोन करते हैं, आपको एक काउंसलर प्रोवाइड करवा दिया जाएगा। और मैं आपसे वादा करता हूँ कि कम से कम एक बार मैं आपसे बात ज़रूर करूँगा इलाज के दौरान। चूक ना जाना ऑनलाइन, मुझे मन की बात बताना, मन की बात बताते हैं, इलाज पक्का और सच्चा मानिए। आप इन वीडियोज़ के लिए समय निकालते हैं, इसके लिए मैं मिस्टर Psycho Guru राजेंद्र आपका तहे दिल से आभारी हूँ।